शायद क्लास रिकॉर्ड नहीं, अब रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है, ओके ठीक, ठीक है। तो Force means a push और a pull is called Force. ये हैंड रेस किसने किया है? फैजान।
Sir, a force is equal to effort into distance.
हाँ वो भी होता है, अभी आएँगे उस, उस पर हम। Force एफर्ट इनटू डिस्टेंस भी होता है। तो एवरी एफर्ट, जैसे अभी फैजान ने बताया कि Force is effort into distance, उस पर भी हम आएँगे कि Force को हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं। वो जो बताया इन्होंने, ये वर्क डन होता है कि Force effort distance, effort is called the Force. जब हम किसी चीज पर एफर्ट लगाते हैं तो उसको Force कहते हैं, ठीक। Effort is a Force. Force अभी जैसे फैजान बो-, बोले थे कि Force is equal to effort into distance, it is the work done. Work done is equal to effort into distance, but just effort is called a Force. Effort को ही Force कहते हैं। जब आप कोई आप एफर्ट लगाते हैं किसी भी फॉर्म में तो वो Force कहलाता है, ठीक है। अब मसला ये है कि Force को हम देखेंगे कैसे, हमें कैसे पता चलेगा कि Force लग रहा है या नहीं लग रहा, बताइए। कोई भी आपको आंसर अगर पूछा जाए तो उसको आप चैट बॉक्स में आंसर दीजिए। अभी एक पूछा गया है आफिया सलीम ने, एफर्ट मींस, एफर्ट्स कहते हैं कोशिश, कोई भी कोशिश आप करते हैं, हिट करते हैं, एफर्ट कोशिश इन हिंदी, हिंदी में कहते हैं एफर्ट को कोशिश, ठीक है ना। अब हम ये आपसे पूछ रहे हैं कि आप क्या Force को देख सकते हैं? Force आपको नजर आता है? हाँ, नो। अब्दुल लतीफ कह रहे हैं, र-, र-, रिश्ता बतूल नो। ये बात सही है कि Force को हम देख नहीं सकते। फिर हमें कैसे पता चलेगा कि Force लग रहा है या Force काम कर रहा है? इसके पता ल-, लगने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें देखना होगा इफेक्ट ऑफ Force. ये इफेक्ट्स ऑफ Force जो है ये हमें बताएँगे कि Force लग रहा है या नहीं लग रहा। इफेक्ट्स ऑफ Force यानी कि Force अगर किसी ऑब्जेक्ट पर लगेगा तो उस ऑब्जेक्ट के ऊपर कुछ चेंज आएगा, उसको हम कहते हैं इफेक्ट। यानी कि Force के लगने का ऑब्जेक्ट के ऊपर जो चेंज आ रहा है वो कहलाता है इफेक्ट ऑफ Force. तो इफेक्ट ऑफ Force जो होते हैं वो नॉर्मली फाइव होते हैं। फाइव तरह के इफेक्ट्स आते हैं किसी फोर्सेस पर। जब हम किसी ऑब्जेक्ट पर Force लगाते हैं तो उस ऑब्जेक्ट के अंदर फाइव तरह के इफेक्ट्स हो सकते हैं। लामिया हयात ने कहा है when things is moving from its position, no, things अगर मूव नहीं कर रही है तब भी जो है वो Force लग सकता है, ठीक है ना। ये एक कंडीशन है कि थिंग्स मूव करेगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि थिंग्स के मूव करने पर ही जो है वो Force लगेगा। अब देखिए इफेक्ट्स ऑफ Force में सबसे पहली चीज है a Force can move a stationary object. A force can move a stationary object. Stationary का मतलब क्या होता है? रेस्ट, रुकी हुई। एक ऑब्जेक्ट है जो रुकी हुई है, मूव नहीं कर रही है। अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर रही है तो आप Force के जरिए उसको मूव करा सकते हैं। इसकी एग्जाम्पल, एक फुटबॉल ग्राउंड में एक फुटबॉल रखी हुई है, आपने उसको आकर हिट किया। जब आप फुटबॉल को हिट करेंगे तब क्या होगा? तब वो बॉल मूव करना शुरू कर देगी। अभी समृद्धि सिंह ने कहा है स्टिल not moving, अगर वो फिर भी मूव नहीं करती है, वो अभी आगे डिस्कस करेंगे, अगर मूव नहीं करेगी तो क्या होगा। देखिए, तो Force means a force can move a stationary object, यानी कि Force का पहला इफेक्ट ये है कि Force स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को मूव करा सकता है। एक ऑब्जेक्ट रुकी हुई है, आप उसे Force लगाकर मोशन में ला सकते हैं। ये पहला इफेक्ट है Force का। अपनी लाइफ में हम बहुत सारे इस तरह इसकी एग्जाम्पल देखते हैं। फुटबॉल को हिट किया हमने, फुटबॉल मूव करना शुरू हो गई। साइकिल खड़ी हुई थी, हमने उस पर बैठकर पैडलिंग शुरू की, साइकिल मूव करना शुरू हो गई। कार रुकी हुई थी, हमने उसे स्टार्ट किया, उसका एक्सेलेटर दबाया, कार मूव होना शुरू हो गई। ठीक है, घर के अंदर कोई बॉक्स रखा था, हमने उसके ऊपर उसको पुश किया, धक्का लगाया या उसको पुल किया, खींचा, तो वो बॉक्स जो है मूव होना शुरू हो गया। तो ये बहुत सारी एग्जाम्पल हैं जो कि हमें Force के इफेक्ट के अंदर नजर आती हैं, यानी कि Force जो है वो एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को मूव करा सकता है, एक रुकी हुई ऑब्जेक्ट को पोजीशन मोशन में ला सकता है। दूसरा इफेक्ट क्या है इसका? इसका opposite, a force can stop a moving object. Force एक मूविंग ऑब्जेक्ट को स्टॉप करा सकता है। That means अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रही है, मूव कर रही है यानी कि वो मोशन में है। अगर कोई ऑब्जेक्ट पहले से मूव कर रही है, मान लीजिए आप क्रिकेट खेल रहे हैं, बॉलर ने बॉल फेंकी, ठीक, बैट्समैन उसको हिट नहीं कर पाया, वो मिस हो गई, कहां जाएगी? कीपर के पास। कीपर उसे कैच कर लेगा, रोक दिया, बॉल मूव कर रही थी, कीपर ने उसे रोक दिया, या बैट्समैन ने उसको हिट किया, फील्डर ने उसको रोक दिया, तो फील्डर ने क्या Force लगाया उस बॉल को रोकने के लिए। साइकिल चल रही थी, आपने ब्रेक लगा दिए, ठीक है, आप किसी ने घर के अंदर किसी ने आपको कोई चीज दी, आपने गिलास मांगा, आपके भाई ने उसको फेंक कर दिया आपको, आपने उसको कैच कर लिया। या एक छोटा भाई आपका बॉक्स पर Force लगा रहा है एक डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में आके आपने उस पर अपोजिट Force लगा दिया, बॉक्स रुक जाएगा। ये सारी एग्जाम्पल है कि Force जो है वो मूविंग ऑब्जेक्ट को स्टेशनरी पोजीशन में या स्टॉप उसको कर सकता है, रेस्ट में ला सकता है। कि Force किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट को रेस्ट की पोजीशन में ला सकता है, उसको मूव कराने से रोक सकता है। ये दूसरा इफेक्ट है Force का। इसके बाद तीसरा इफेक्ट देखिए आप, यस, Force का तीसरा इफेक्ट कहलाएगा, आ, Force can change, a Force can change the direction of a moving object. ये तीसरा इफेक्ट है, यानी कि अगर Force लगेगा या तो ऑब्जेक्ट स्टेशनरी पोजीशन में थी मूव करने लगेगी, या अगर वो मूव कर रही है स्टेशनरी पोजीशन में आ जाएगी। और तीसरा है a Force can change the direction of a moving object, यानी कि एक ऑब्जेक्ट है जो ऑलरेडी मूव कर रही है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में। बैट्स, क्रिकेट की एग्जांपल है, क्रिकेट में सारे Force, सारे इफेक्ट आपको नजर आते हैं, क्रिकेट में, फुटबॉल में। तो क्या होता है, बॉलर ने आपकी तरफ बॉल को फेंका, बॉलर ने जैसे ही बॉलिंग कराई आपकी तरफ बॉल आई, आपने क्या किया कि उसको हिट करने के बजाय आपने बैट का थोड़ा सा एज दिया, बॉल चली गई थर्ड मैन की तरफ, या आपने थोड़ा सा लेफ्ट साइड में किया तो बॉल चली गई फाइन लेग की तरफ। आपने क्या किया, आपने उसको हिट नहीं किया बल्कि बैट का हल्का सा आपने शेप दिया, बॉल का डायरेक्शन चेंज हो गया। तो a Force can change the direction of a moving object. आप साइकिल चला रहे हैं एक रोड पर, आपको मुड़ना है घर की तरफ, आपने क्या किया, हैंडल पकड़ के घर की तरफ हैंडल मोड़ दिया, गली आई, आपको उसमें राइट हैंड पर मोड़ना था, आपने रा-, लेफ्ट पर, राइट पर मोड़ना था, राइट पर मोड़ दिया, लेफ्ट मोड़ना था, लेफ्ट मोड़ दिया। A Force can change the direction of a moving object. आप फुटबॉल खेल रहे हैं, आप बॉ-, बॉल को अपने पै-, पै-, पैरों के साथ लेकर भाग रहे हैं, सामने से एक प्लेयर आया, आपने बॉल को कट किया, आपने दूसरे खिलाड़ी को इधर की तरफ पास कर दिया। तो ये क्या हो रहा है, ये Force लगा रहे हैं हम जिससे कि किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट का जो डायरेक्शन है वो चेंज हो रहा है। ये तीसरा इफेक्ट है Force का। अब हम आते हैं चौथे इफेक्ट पर। A Force can change the speed of an object. Force किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड को चेंज कर सकता है। मान लीजिए आप साइकिल चला रहे हैं। यस, फैजान सिद्दीकी कुछ पूछना चाह रहे हैं आप? ये अनम्यूट,
सर
हाँ बोलिए बेटा फैजान,
एक नंबर दो नंबर आपने।
क्या हुआ? आवाज नहीं आ रही बेटा आपकी। फैजान आपकी आवाज नहीं आ रही है, आप चैट बॉक्स में लिख दीजिए। ये चार इफेक्ट हो गए Force के। फैजान आप चैट बॉक्स में लिखिए, आपकी आवाज नहीं आ रही है। A force can change the speed of an object, यानी कि हम Force के जरिए स्पीड को चेंज कर सकते हैं। स्पीड चेंज करने का, मान लीजिए आपने साइकिल चलाई, आप साइकिल चला रहे हैं, साइकिल एक पर्टिकुलर स्पीड से चल रही है, आपको लगा कि आप लेट हो जाएँगे, आपने क्या किया, पैडलिंग तेज शुरू कर दी। जैसे आप पैडलिंग तेज करेंगे उसकी स्पीड क्या होगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। या आप एक साइकिल बहुत तेज चला रहे थे, आपको स्कूल पहुँचना था, स्कूल का गेट आ गया, आपने ब्रेक लगाए, साइकिल क्या हुआ, धीरे धीरे होगी, यानी कि उसकी स्पीड या भीड़ आ गई या कोई सामने आ गया, आपने स्पीड को स्लो कर लिया। तो Force के जरिए आपने जो ब्रेक लगाए हैं, जो हाथ से आपने उसके हैंडल को दबाया है साइकिल के, दैट्स द Force. आपने Force लगाया, ब्रेक जो है वो लग गई, यानी कि साइकिल की जो स्पीड थी वो स्लो हो गई। या गाड़ी चला रहे हैं आप, जो भी काम कर रहे हैं, आप Force करने पर Force के जरिए उसकी स्पीड को चेंज कर सकते हैं, घटा भी सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं। और फिफ्थ इफेक्ट है, a force can change, a force can change the shape and size of the object. एक दो नंबर बेटा आपने, आप लिख लीजिए, देखिए ये लिखा है एक दो नंबर। हम क्योंकि काफी टाइम दे रहे हैं इसलिए आप हैंड टू हैंड लिखते चले, सुनते भी रहिए और लिखते भी रहिए। एक दो नंबर वैसे बाद में हम इसको जो, मॉनिटर कौन है इस क्लास में, हु इज मॉनिटर? यस, फैजान आलम आप है मॉनिटर। यस, तो फै-, फैजान आलम आप इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा, और जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर इसको शेयर कर दीजिएगा बाद में। आप इसका स्क्रीनशॉट ले, ले, ले लीजिए और उसको शेयर कर दीजिएगा। फैजान सिद्दीकी नोट करिए बेटा जल्दी से।
चलिए नोट कर लिया होगा आपने। पेज नंबर टू पर हम थे। आ, तो ये पांचवा इफेक्ट है इसका। फोर्थ इफेक्ट क्लियर हो गया कि स्पीड चेंज होती है। और फिफ्थ इफेक्ट है a force can change the shape and size of the object. Force किसी भी ऑब्जेक्ट के शेप और साइज को चेंज कर सकता है। जैसे आपने देखा होगा घर के अंदर रोटियां बनती हैं, अम्मी रोटियां बनाती होंगी सबके घर में, ठीक है। रोटी बनाने से पहले होता क्या है कि आटा ली, लिया जाता है जो कि सूखा हुआ होता है, उस आटे को गूंदा जाता है, ठीक है ना। गूंदने के बाद में वो गूंद जाता है, एक पर्टिकुलर शेप में आ जाता है। उसमें से क्या होता है, अम्मी छोटे छोटे लेकर उसको गोल गोल पीसेस में पेड़े बनाती है, ठीक है ना, गोल गोल बॉल बनाकर उसकी रख दी जाती है। अब क्या होता है, गोल बॉल जो बनी है वो एक पर्टिकुलर शेप है, ठीक। उस पर्टिकुलर शेप को क्या किया जाता है, उस गोल बॉल को लेकर चकले पर रखा जाता है, सरफेस पर रखा जाता है और बेलन से उसको बे, बेला जाता है। तो गोल बॉल क्या हो जाती है, जो यानी कि अबाउट स्फेरिकल शेप था, उसका स्फेरिकल जैसा शेप था, वो बॉल जैसा, जब आप उसे बेलते हैं, उसके ऊपर बेलन चलाते हैं तो वो <coughs> शीट बन जाती है, यानी कि एक सर्कुलर शेप बन जाता है। तो Force लगाने से ऑब्जेक्ट का शेप चेंज हो सकता है, साइज भी चेंज हो सकता है। एक कॉस्को की बॉल लीजिए, जो कॉस्को बॉल आती है रबर वाली, ठीक है, उसको आप लेकर दोनों हाथों के बीच में रखकर इस तरह से दबाइए, जो उसका स्फेरिकल शेप है वो वो चेंज हो जाएगा, ठीक। रबर है, रबर को आप खींच दीजिए। गुलेल में हम क्या करते हैं, गुलेल में रबर को खींचा जाता है, इससे क्या होता है, उस रबर का शेप चेंज हो जाता है। तो किसी भी उसके जरिए साइज भी चेंज कर सकते हैं। रबर का एक पर्टिकुलर साइज था, स्प्रिंग है, उसका एक पर्टिकुलर साइज है, आपने खींचा, उसका साइज बढ़ गया, साइज चेंज हो गया, या आपको उसने दबा दिया, साइज छोटा हो गया। तो शेप और साइज दोनों जो है वो Force चेंज कर सकता है। अब force can change the shape and size of the object. तो अब तक हमने ये देखा कि Force क्या है, अ पुश और a pull is called a force. अब पुश और पुल की जगह थ्रो, होल्ड, प्लक, किक ये भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। ये जनरल बस बोल दिया जाता है, पुश और a pull is called a force. और भी जो है वो Force में और भी इफेक्ट होते हैं। अब Force हमें क्योंकि नजर नहीं आता तो उसके Force के इफेक्ट के जरिए हम Force को देख सकते हैं। तो पहला इफेक्ट क्या था, force can move a stationary object. Second था a force can stop a moving object. Third है a force can change the direction of a moving object. A force can change the speed of an object. और फिफ्थ है a force can change the shape and size of the object. तो ये फाइव इफेक्ट्स हैं Force के, जिसके जरिए हम Force को देख सकते हैं। यानी कि अगर ये इफेक्ट हो रहे हैं तो हम कहेंगे कि Force लग रहा है, अगर इफेक्ट नहीं हो रहे हम कहेंगे Force नहीं लग रहा, ठीक। अब एक दूसरी चीज है, एक होता है बैलेंस Force. अब फोर्सेस को हम दो तरह से और क्लासिफाई कर सकते हैं, balance Force and unbalance Force. Balance Force क्या होता है और, और दूसरा है unbalance Force. Balance Force and unbalance Force. देखिए अब हम पढ़ेंगे यहां पर पहला अनबैलेंस Force क्या होता है। What is unbalance Force? इसमें लिख लीजिए if the resultant of all the forces on an object is zero, या इसको कहेंगे जीरो इफेक्ट। यहां तक ये डेफिनेशन कंप्लीट हो गई। चेष्टा, चेष्टा बताइए।
आ, सर एक बार वो नंबर फाइव दिखा दीजिए, नंबर फोर।
नंबर फोर और फाइव ये लीजिए। A force can change the speed of an object, और फाइव है a force can change the shape and size of the object. ये बेटा बाद में एक बार हम आपको नोट करा देंगे, बीच में आप इस तरह से मत पूछा करिए, बाद में एक बार और आपको दिखा देंगे सारी चीजें। यस, अनबैलेंस Force. चेष्टा बेटा, अ, समर्थ सिंह, समर्थ कुछ और पू-, पूछ रहे हैं? हाँ समर्थ,
सर इट इज के इफ द के बाद क्या लिख रहा है वो?
हम बोल रहे हैं बेटा, आप जो है ना वो चैट बॉक्स में लिख दिया करिए, उससे डिस्टरबेंस नहीं होता है, ठीक है। देखिए if the resultant R U R E S U L, result होता है ना, result R E S U L T result, उसमें ए एन टी और लगा दिए, resultant of all the forces, if the resultant of all the forces on an object is zero, इसका मतलब समझ लीजिए क्या है। इफ द रिजल्टेंट, रिजल्टेंट कहते हैं रिजल्ट को, यानी कि जो आपने एक ऑब्जेक्ट पर मान लिया आपने कई सारे Force लगाए, ठीक है ना, उन सारे Force का जो रिजल्ट आ रहा है निकलकर, जैसे कि ये एक कंडीशन है, मान लीजिए ये एक फ्लोर है, फ्लोर के ऊपर देखिए, फ्लोर के ऊपर ये एक बॉक्स रखा है, ठीक है ना, ये एक बॉक्स है जो कि फ्लोर के ऊपर रखा हुआ है आपके घर में। अब होगा क्या, ये मूव नहीं कर रहा है, स्टेशनरी पोजीशन में है। ये बॉक्स है मान लीजिए हंड्रेड केजी का, बहुत भारी बॉक्स है, इसके अंदर सामान रखा हुआ है बहुत ज्यादा, ठीक। आपने क्या किया, इसके ऊपर Force लगाया, आप में से किसी ने भी 100 केजी का बॉक्स आमतौर पर आप में से किसी से मूव नहीं होगा, ठीक है। क्यों मूव नहीं हो रहा? क्योंकि इसके ऊपर एक अपोजिट डायरेक्शन में Force लगता है जिसको हम फ्रिक्शन कहते हैं। इसको अभी हम आगे जाके पढ़ेंगे फ्रिक्शन क्या होता है, बल्कि आप इससे कंफ्यूज हो जाएंगे। एक दूसरा लीजिए, क्या पढ़ रहे थे हम? Unbalance force, sorry, unbalance force क्या था? If the resultant of all the forces on an object is zero is called, sorry, is called unbalanced forces. इसको आर कर लीजिएगा, ठीक है ना। If the resultant of all the forces acting on an object is called, uh, is zero are called unbalanced forces. यानी कि इसको आप इस तरीके से समझ लीजिए, ये एक बॉक्स रखा है, इस बॉक्स पर एक तरफ से Force लगाया और दूसरी तरफ से Force लगाया, ठीक है। दो तरफ से इस बॉक्स के ऊपर, बॉक्स के ऊपर Force लग रहा है और दोनों तरफ से Force बराबर लग रहा है, ठीक है ना। Force लग रहा है, लेकिन जब दोनों तरफ से Force लग रहा है तो ये कह, ये, ये क्या होगा? Balance, unbalance force, sorry is not, और लगा लीजिए अनबैलेंस है, ठीक है ना। If the resultant of all the forces on an object is not zero are called unbalance forces. यानी कि क्या होगा, इस तरफ आपने Force लगाया और इस तरफ आपने Force लगाया, अब जिस दर का Force ज्यादा होगा, रैयान राशिद बोलिए बेटा,
Sir, can you explain me unbalanced force?
अभी बताते हैं बेटा, एक मिनट, वही तो एक्सप्लेन कर रहे हैं। If the resultant of all the forces, इसी, इसी के जरिए आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं। If the resultant, resultant कहते हैं सम, टोटल इफेक्ट, इस सारे फोर्सेस का रिजल्ट, ठीक है ना, जो सारे फोर्सेस लग रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर, उसका रिजल्ट क्या है, उसका क्या रिजल्ट निकल रहा है। If the resultant of all the forces is not zero, यानी कि ऑब्जेक्ट पर जो Force लग रहे हैं उसका रिजल्ट, उसका इफेक्ट जीरो नहीं है, बल्कि हो क्या रहा है, इधर से मान लीजिए Force लग रहा है 50 न्यूटन का और इधर से आपने Force लगाया 60 न्यूटन का, इधर से Force ज्यादा है, ऑब्जेक्ट इधर मूव करना शुरू कर देगी, ठीक है, इसे कहते हैं हम अनबैलेंस Force, जब सारे फोर्सेस का रिजल्टेंट जीरो नहीं होता।
ठीक है, होता क्या है, एक बॉक्स पर दो तरफ से, आपने वो दे-, देखा होगा रस्सा कशी का वो होता है गेम, ठीक है, कुछ लोग इस तरफ होते हैं, कुछ लोग इस तरफ रस्सी खींचते हैं, टग ऑफ वॉर, एक, एक टीम खींच रही है अपनी तरफ, दूसरी टीम अपनी तरफ खींच रही है। जब दोनों टीम अपनी तरफ खींचती हैं तो जे, जो टीम भर हैवी होती है, जिसके पास Force ज्यादा होता है, वो उसे अपनी तरफ खींच के ले जाते हैं, उसे कहते हैं अनबैलेंस Force, यानी कि Force का इफेक्ट नजर आ रहा है। तो अनबैलेंस Force क्या करता है? अनबैलेंस Force शुरू, शुरू की चार चीजें करता है, ठीक है। अनबैलेंस Force क्या करेगा? ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट पोजीशन में है उसको मूव करा देगा। ये बॉक्स रेस्ट में था, अब ये इस तरफ मूव करने लगेगा क्योंकि इधर से लगने वाला Force ज्यादा है। दूसरा, unbalance Force can stop a moving object. अभी बेटा अनबैलेंस के बाद बैलेंस, आवाज हमारी क्लियर नहीं है क्या? देखिए अब बैलेंस Force अभी इसके बाद बताएंगे। तो अनबैलेंस Force क्या करता है? अनबैलेंस Force किसी ऑब्जेक्ट को, अगर आप सिर्फ एक तरफ से Force लगा रहे हैं, मान लीजिए कंडीशन ऐसी है कि सिर्फ ये वाला Force नहीं लग रहा, ये Force नहीं लग रहा है, सिर्फ एक ही तरफ से Force लग रहा है, तो क्या होगा? ऑब्जेक्ट ये बॉक्स इस तरफ मूव करना शुरू कर देगा। तो क्या हुआ, ऑब्जेक्ट क्या थी? रेस्ट में थी, इसने इसको मूव करा दिया। तो अनबैलेंस Force क्या करा सकता है? मूव करा सकता है। इसके बाद ऑब्जेक्ट मूव कर रही थी, बॉक्स मान लीजिए हल्के हल्के इधर मूव कर रहा था, आपने Force लगाया, इसकी स्पीड बढ़ गई, ये क्या करता है? या इधर से ऑब्जेक्ट आ रहा था, आपने इस डायरेक्शन में Force लगाया, ये रुक गई, और ये बॉक्स इस तरफ मूव कर रहा था ऑलरेडी, ठीक है। या मान लीजिए स्लोप है, स्लोप के ऊपर बॉक्स रखा है, ये क्या होगा? ये बॉक्स इस तरफ मूव करेगा स्लोप पर, आपने अनबैलेंस Force इस तरफ लगाया, ये क्या होगा? रुक जाएगा। तो आपने एक मूविंग ऑब्जेक्ट को रोक लिया, या एक बॉल आपकी तरफ आ रही है, आपने उसको कैच कर लिया, that's the unbalance Force. Unbalance Force can change the direction of the moving object, ये डायरेक्शन भी चेंज कर सकता है। आपने क्रिकेट बॉल आई, आपने उसको हल्का सा शेप दिया, वो थर्ड मैन पर चली गई या फाइन लेग पर चली गई, ये क्या है? अनबैलेंस Force. अनबैलेंस Force ये भी काम करता है। तीसरा, अनबैलेंस Force स्पीड को भी चेंज करता है। आपने पेडल तेज मारे, ये सब अनबैलेंस Force हैं। अनबैलेंस Force शेप को भी चेंज कर सकता है, ठीक है ना। शेप को चेंज कैसे करता है? आपने क्या किया, दोनों हाथों के बीच में एक बॉल रखी और बॉल इधर मूव करना शुरू हो गई, बॉल दबेगी भी और मूव भी करेगी। तो अनबैलेंस Force ये सारे काम करता है, जितने इफेक्ट हमने आपको पिछली, आ, उसमें पढ़ाए थे पिछली, <clears throat> पिछली स्क्रीन पर। अनबैलेंस Force सारे काम करता है। अब हम आते हैं बैलेंस Force पर। बैलेंस Force क्या होता है या बैलेंस फोर्सेस, इसमें लिख-, लिखेंगे if the Resultant of all the forces on an object is zero are called balance forces. If the resultant of all the forces on an object is zero, are called balance forces. अब बैलेंस Force क्या है उसको समझ लीजिए। बैलेंस Force है, एक बॉक्स रखा है, इधर से आपने Force लगाया और इतना ही Force इस तरफ से लगाया, दोनों तरफ से जब आप इक्वल Force लगाएंगे बॉक्स के ऊपर कोई चेंज नहीं आएगा। तो बॉक्स क्या करता है, अनबैलेंस Force, बैलेंस Force क्या करता है, किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट को, किसी भी रेस्ट स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को मूव नहीं करा सकता। सेकंड, मूविंग ऑब्जेक्ट को स्टॉप भी नहीं करा सकता। मान लीजिए बॉक्स मूव कर रहा है, दोनों तरफ से बराबर Force लगेगा, बॉक्स ऐसे ही मूव करता रहेगा। Third, unbalance force can not change the direction of an object, ये डायरेक्शन भी चेंज नहीं कर सकता। Fourth, balance force can not change the speed of an object, ये स्पीड भी चेंज नहीं कर सकता है। Fifth, balance balance force only can change the shape and size of an object. Balance force सिर्फ शेप और साइज चेंज करता है। जैसे एक बॉल लीजिए, प्लास्टिक रबर की, अपने हाथों के बीच में रखिए और दबाइए, ठीक है ना, हाथ ना इधर मूव करेंगे ना इधर, आप बराबर Force लगाइए, हाथ अपनी पोजीशन पर रहेंगे ना, <coughs> रेस्ट में है, रेस्ट में ही रहेगी बॉल, मूव नहीं करेगी, ठीक है ना, ना इसकी स्पीड चेंज हो रही है ना डायरेक्शन चेंज हो रहा है, सिर्फ क्या हो रहा है, इसका शेप चेंज हो रहा है। जो गोल बॉल थी वो दबकर कैसी हो गई, पतली सी हो गई। तो बैलेंस Force क्या करता है, बैलेंस Force सिर्फ और सिर्फ चेंज करता है, बैलेंस Force सिर्फ और सिर्फ शेप एंड साइज को चेंज करता है। तो balance force only can change the shape and size of the object. Yes, Ehtsham,
Sir unbalance force.
Ehtsham बोलिए बेटा। Ehtsham,
Sir unbalance force.
Unbalance force बेटा सारे काम करता है, जिसका रिजल्टेंट जीरो नहीं होता वो सारे काम करेगा, और बैलेंस Force सिर्फ शेप और साइज चेंज करेगा, बाकी कुछ नहीं कर पाएगा।
Sir जैसे सर जैसे ओके।
चेष्टा,
और सर जीरो।
हाँ चेष्टा बोलिए बेटा।
सर जीरो के आपने बाद क्या लिखा है?
Are called balance forces.
Okay sir, thank you sir.
Yes, तो ये हो गए हमारे टाइप्स ऑफ फोर्सेस। तो फोर्सेस के इफेक्ट हमने पढ़े थे पांच, और टाइप्स ऑफ फोर्सेस हैं हमारे पास two, balance forces and unbalance forces. ठीक है, अब यानी कि फोर्सेस को हम दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, balance forces and unbalance forces, और उसके इफेक्ट होते हैं फाइव। अब हम ये देखें हमारे आसपास कितनी तरह के फोर्सेस हैं जो हमें, जो होते हैं, जो हमें जि-, जिसके जरिए हम किसी ऑब्जेक्ट में चेंजेस करा सकते हैं। ये हैं types of forces. Types of forces, forces कितनी तरह के होते हैं जो हम देखते हैं अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, हमें कितनी तरह के फोर्सेस नजर आते हैं। तो देखिए इसमें टाइप्स ऑफ फोर्सेस से पहले हम एक कैटेगरी और है उसको और पढ़ लीजिए तो आपको और क्लियर हो जाएगा। देखिए टाइप्स ऑफ फोर्सेस से पहले हम एक चीज और पढ़ेंगे, वो है दो तरह के फोर्स, फोर्स और होते हैं। एक होता है कॉन्टेक्ट फोर्स और दूसरे होते हैं non contact force. Contact forces and non contact forces. A force which acts on an object, a force which acts on an object when they are in contact, when they are in contact physically. Contact forces यानी कि ऐसे फोर्सेस जो फिजिकली टच होने पर, कांटेक्ट करने पर लगे। जैसे आपने किसी ऑब्जेक्ट को, बॉल को आपने टच किया, आप बगैर टच करे एक मूविंग बॉल को रोक नहीं सकते। ऐसा नहीं है कि आपने रोका और वो इस तरह से आपने किया और बॉल पहले ही रुक गई, बल्कि आपको उसे टच करना होगा, छूना होगा, वो आपके बॉडी से टकराएगी। या आपने जैसे साइकिल चल रही थी, आपने ब्रेक को दबाना पड़ेगा, ठीक है ना, ब्रेक आप दबाएंगे, उसको टच करेंगे तभी वो फोर्स लगेगा। ये होते हैं कॉन्टेक्ट फोर्सेस। और नॉन कॉन्टेक्ट फोर्सेस क्या होते हैं? A force which acts on an object on an object without coming without coming physically in contact. ठीक, without coming physically in contact, जैसे मैग्नेटिक Force है, इसकी एग्जाम्पल हो जाएगी मैग्नेटिक Force. देखिए मैग्नेट, आप लोहे से मैग्नेट को टच करते हैं तब वो उसे अट्रैक्ट नहीं करती, बल्कि आप लोहे के पास ले जाते हैं तो वो अट्रैक्ट कर लेती है बगैर टच किए हुए। आप दो मैग्नेट के पीस रखिए, दोनों नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल एक दूसरे के पास रखिए, तो क्या होगा, एक को सरकाएंगे दूसरा उससे दूर ज-, जाता जाएगा, ये दूर से खींच लेती है, इसको कॉन्टेक्ट की जरूरत नहीं है। ये कहलाते हैं नॉन कॉन्टेक्ट Force, जैसे मैग्नेटिक Force है, या दूसरा इसकी एग्जाम्पल है ग्रेविटेशनल Force, ठीक है, इसकी एग्जाम्पल है मस्कुलर Force. आप अपने बॉडीज के जरिए, मसल्स के जरिए Force लगाते हैं, अपने हाथ के जरिए Force लगाते हैं, वो कॉन्टेक्ट Force है। तो कॉन्टेक्ट Force जिसमें आपको टच करना पड़े, नॉन कॉन्टेक्ट Force जिसमें आपको टच ना करना पड़े। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक Force है, कहा जाता है बिजली जो है जब बहुत स्ट्रांग होती है दूर से ही खींच लेती है, ठीक है ना, तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक Force बगैर कॉन्टेक्ट के भी लगता है, दूर से खींच लेती है, टच बगैर टच किए हुए, ठीक है। तो ये दो तरह के फोर फोर्सेस होते हैं, कॉन्टेक्ट फोर्सेज एंड, यानी कि Force को हम क्लासीफाई कर सकते हैं balance forces and unbalance forces, contact forces and non contact forces. अब इसके बाद है, इसको नोट कर लिया सबने जी? चेष्टा बोलिए बेटा।
सर हमने गलती से हैंड रेज कर दिया।
ओ बेटा अपना म्यूट कर लिया करिए बेटा खुद को। yes Faizan
Okay sir.
Sir, can you explain me gravitational Force again?
बेटा, अभी ये टाइप्स ऑफ फोर्सेस में सबको एक्सप्लेन करेंगे। निदा नूरी आप बताइए। निदा नूरी
Sir, I am only ask. Yes, sir. Sir, I was only asking gravitational Force.
बेटा अभी बताएंगे इसको, टाइप्स ऑफ फोर्सेस में ये अभी आएगा।
Okay.
यस, अब देखिए, अब हम स्टार्ट करते हैं टाइप्स ऑफ फोर्सेस। तो टाइप्स ऑफ फोर्सेस में सबसे पहले पहला है हमारा मैग्नेटिक Force. मैग्नेटिक Force क्या होता है अभी बताइए।
ये होता है the force. Yes Abdullah Khan कुछ कहना चाह रहे हैं बेटा? यस
बहुत सारी फोर्सेस पढ़ रखी हैं, बट सर हमें मस्कुलर और मैकेनिकल Force में बहुत कंफ्यूजन है सर।
जी बेटा, अभी इसको अभी क्लियर करते हैं, ठीक है। अभी Types of forces में मस्कुलर Force भी आएगा, मैकेनिकल Force भी आएगा, सब आएगा अभी।
Okay sir. Okay sir.
अभी जब टाइप्स ऑफ फोर्सेस क्लियर हो जाए, बाकी स्टूडेंट भी उसी के बाद सवाल पूछेगा, अगर Force, टाइप्स ऑफ Force से रिलेटेड कोई सवाल है तो।
Okay sir.
Yes समृद्धि बोलिए बेटा।
Sir, I want to explain the magnetic Force. Can I?
हाँ, बोलिए बेटा। Yes yes
Sir, the force that tries that attracts other metals such as iron, nickel, and other magnets is known as magnetic Force.
Yes, समृद्धि ने जो कहा है वो बात बिल्कुल सही है। The force act on an object by a magnet, the force acts by a magnet और iron, nickel and cobalt and magnetic material. ये आयरन, निकल, कोबाल्ट, ये तीनों मैग्नेटिक मटेरियल है, ठीक है। र-, रैयान राशिद कुछ कहना चाह रहे हैं बेटा?
सर वो गलती से हो गया था।
अच्छा यस, तो देखिए the force, the force acts on an object by a magnet. The force acts on an object by a magnet is called magnetic force. अब मैग्नेटिक Force हर ऑब्जेक्ट पे नहीं लग सकता, ठीक है ना। Magnetic force acts only on magnetic material such as iron, nickel, cobalt, etcetera. देखिए ये तीनों जो हैं वो एलिमेंट हैं, आयरन, निकल, कोबाल्ट। ये एलिमेंट क्या होते हैं ये आप हायर क्लासेस में जाकर पढ़ेंगे। ये तीनों मैग्नेटिक मटेरियल हैं, यानी कि आयरन, निकल एंड कोबाल्ट। अब मैग्नेट क्या करती है, मैग्नेट के जरिए जो Force लग रहा है उसको हम मैग्नेटिक Force कहते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट पर। लेकिन ये मैग्नेट हर ऑब्जेक्ट पे नहीं लगती, हर ऑब्जेक्ट पे ये मैग्नेटिक Force नहीं लगता, प्लास्टिक के ऊपर नहीं लगता, लकड़ी के ऊपर नहीं लगता, और भी बहुत सारे मेटल्स पे नहीं लगता। ये लगता है मैग्नेटिक मटेरियल। उसकी तीन एग्जाम्पल अभी सिर्फ याद कर लीजिए, iron, nickel and cobalt. These are magnetic material, यानी कि इनके ऊपर मैग्नेटिक Force लगेगा।
ठीक है ना। तो मैग्नेटिक Force वो Force होता है जो मैग्नेट के जरिए लगता है। मैग्नेट आप सबने देखी होगी, ठीक है ना, अलग-अलग शेप में होती है। जो बिल्कुल रेक्टेंगुलर होती है उसको हम बार मैग्नेट कहते हैं। बार मैग्नेट जो होती है वो इस तरह की होती है। एक मैग्नेट इस तरह की होती है, इसको हम हॉर्स शू मैग्नेट कहते हैं, ठीक है ना। ये दो पर्टिकुलर टाइप की मैग्नेट है, वरना आप मैग्नेट को जिस शेप में चाहे बना सकते हैं। तो मैग्नेटिक क्या होता है, वो Force जो मैग्नेट के जरिए लगता है उसको हम कहते हैं मैग्नेटिक Force. इसके बाद दूसरा है इलेक्ट्रोस्टैटिक Force। इलेक्ट्रोस्टैटिक Force, देखिए आपने देखा होगा कुछ लोग बिजली से चिपक जाते हैं, ठीक है ना, करंट लग गया चिपक गए, किसी के करंट से झटका लगता है, ठीक है। तो ये दोनों फोर्सेस है। जी रैयान राशिद कुछ कहना चाह रहे हैं बेटा?
सर ये जो आपने निकल कोबाल्ट एटसेट्रा के बाद जो समझाया था एक बार फिर से समझा दीजिएगा।
देखिए मैग्नेटिक Force जो है वो सिर्फ निकेल, कोबाल्ट और आयरन जो मैग्नेटिक मटेरियल हैं, ये मैग्नेटिक मटेरियल की थ्री एग्जांपल्स हैं, इन पर ही मैग्नेटिक Force लगता है। बाकी इसके अलावा और चीजों पर, आयरन सॉरी लकड़ी पर, प्लास्टिक पर, रबर पर, क्लॉथ पर मैग्नेटिक Force नहीं लगता, ठीक है।
Yes sir.
तो अब देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक Force क्या होता है। <clears throat> आपने इसका एक एक्सपेरिमेंट किया होगा या आप कर सकते हैं। आप क्या करिए, कोई भी स्केल लीजिए या कॉम लीजिए, कंघा जो होता है प्लास्टिक का होता है, उसको आप अपने ड्राई हेयर पे रब करिए। ड्राई हेयर होने चाहिए आपके, उसमें ऑयल वगैरह लगा हुआ नहीं होना चाहिए। जब आप उसे रब करेंगे, रब करने के बाद आप कागज के छोटे-छोटे पीस लीजिए। जब आप उन पीसेस को उससे उठाएंगे तो पीसेस, पीसेस जो हैं कॉम पर या स्केल पर चिपक जाएंगे, या कोई भी प्लास्टिक की चीज आप ले, ले लीजिए, अपना पेन ले लीजिए, तो उसके ऊपर क्या होगा, चिपक जाएंगे। क्या होगा, एक Force ऑफ अट्रैक्शन होगा। इसी को हम इलेक्ट्रोस्टैटिक Force कहते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक Force में क्या होता है कि कोई भी बॉडी इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाती है, यानी कि उसके ऊपर चार्ज आ जाता है, ठीक है ना। तो वो Force जो चार्ज ऑब्जेक्ट के बीच में लगता है उसको हम कहते हैं electrostatic Force। The force acts by a charged object. Charge object के जरिए जो Force लगेगा उसको हम कहेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक Force। कॉम्ब के जरिए आप इसका एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, या फिर रियल लाइफ में आपने सुना होगा कि किसी को बिजली ने चिपका लिया, ठीक है ना, इससे डेथ हो, डेथ भी हो जाती है, या किसी के बिजली का करंट लगा, बिजली का करंट लगता है तो Force लगता है, ठीक है ना, उससे झ-, झटका लगता है एकदम। तो ये सब क्या है, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक Force है। तो ये दो तरह के Force हो गए आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक Force के बाद हाँ, थर्ड है आपका ग्रेविटेशनल Force. ग्रेविटेशनल Force के बारे में अभी सवाल किया गया था कि ग्रेविटेशनल Force क्या होता है। ग्रेविटेशनल Force, जी फैजान सिद्दीकी बोलिए बेटा।
सर हम लिख नहीं पाए पहले वाला, एक नंबर दो नंबर।
आवाज नहीं आ रही है, लिख नहीं पाए हैं बेटा। इतना टाइम दे देते हैं हम लिखने के लिए, जल्दी लिखा करो, टाइम बहुत हो जाएगा वरना फिर।
यस सर।
ठीक है, जल्दी हो गया।
सर स्क्रीनशॉट क्या?
समृद्धि बेटा कुछ कह रही है?
Yes, sir, I want to explain the gravitational Force.
हाँ करिए बेटा, बोलिए। Very good,
Gravitational Force or gravity is the force that attracts objects towards the center of the earth.
Very good. Aiman Siddiqui बोलिए बेटा।
Sir, I want to explain gravitational Force.
हाँ बेटा, अभी सर समृद्धि ने एक्सप्लेन किया, आप भी बताइए।
Sir, gravitational Force is the force that is applied by Earth on every object.
Very good, ये भी इसकी डेफिनेशन है। निदा नूरी आप बताइए बेटा।
Sir, I can't understand electrostatic Force.
Electrostatic Force बेटा जो चार्ज ऑब्जेक्ट के बीच में लगता है, वो ऑब्जेक्ट जो चार्ज होती है, जिनके ऊपर चार्ज आ जाता है, ठीक है ना। आपने ड्राई हेयर को अपने सॉरी कॉम को ड्राई हेयर से रब किया तो कॉम के ऊपर कुछ चार्ज आ गया था, जिस चार्ज की वजह से उसने उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया, ठीक है ना।
Yes, sir.
करंट जो होता है क्या होता है, चार्ज जो फ्लो होता है उसी को हम करंट कहते हैं। इलेक्ट्रिसिटी आती है हमारे घर में, चार्ज जो फ्लो होता है उसी को हम करंट कहते हैं।
Yes, sir.
Flow of charge is called current. तो चार्ज फ्लो हो रहा होता है तो करंट के जरिए जो Force लगता है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक Force है। ऐमन सिद्दीकी कुछ कहना चाह रही हैं बेटा? यस। अब्दुल्ला खान,
Sir, can I also explain gravitational Force?
बेटा अगर आप सेम डेफिनेशन बता रहे हैं ना तो फिर उसको एक्सप्लेन मत करिए, अगर उससे कुछ अलग है तो बताइए।
No, sir, no, no, no.
हाँ बेटा, फिर उससे टाइम, टाइम खराब होता है ना, ठीक है।
Gravi-
अगर अलग डेफिनेशन है तो आप लोग बताते हैं, अगर एक डेफिनेशन किसी स्टूडेंट ने बता दी है तो वो काफी है।
gravitation, gravitational Force is a force that is applied by all objects which, uh, attract things toward them.
हम्म, वेरी गुड, ये थोड़ी डिफरेंट है, ये भी सही है, ठीक है ना। अब हम इसको देखिए, नेक्स्ट उस पर आते हैं। अ, सादिया अशफाक जी बेटा आप बताइए, कुछ कह रही हैं?
Sir, I want to define gravitational Force. Can I?
हाँ बोलिए बेटा। Yes,
A force exerted by two masses in the universe is called gravitational Force.
या that's the exact definition. Thank you बेटा, वेरी गुड बेटा। अब एक मिनट हम इसको एक्सप्लेन करते हैं, उसके बाद फिर अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो बताइएगा, वरना टाइम इसी में खर्च हो जाएगा।
सादिया अशफाक और कुछ कहना चाह रही है बेटा? Yes, Okay, thank you.
No sir.
देखिए ग्रेविटेशनल Force क्या होता है? Anything in the universe, any object in this universe, in this universe attracts any other object by a force called, इसको नोट कर लीजिएगा बेटा ज-, जल्दी से, ग्रेविटेशनल Force। देखिए any object in this universe attracts any other object by a force called gravitational Force। ये इतना सिंपल Force है, आप इसको अपने रू-, रूम में देखिए, आप बैठे हैं, आपके पास चेयर है, <clears throat> आप एक रूम में दूसरी चेयर भी होगी, उस चेयर और आपके बीच में Force लग रहा है, आपके और आपके Laptop के बीच में, आपके कंप्यूटर के बीच में Force लग रहा है, आपका पेन रखा हुआ है, आपका कंप्यूटर रखा हुआ है, उन दो ऑब्जेक्ट के बीच में Force लग रहा है, आ, हमारे और जो हमारे रूम में फैन है उसके बीच में Force लग रहा है, ठीक है ना। Every object in this universe attracts every other object. इस दुनिया के अंदर पूरी यूनिवर्स में सन मून को अट्रैक्ट कर रहा है, अर्थ सन को अट्रैक्ट कर रही है, और सन अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है, मून सन को कर रहा है, जितनी भी चीजें हैं वो सब एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही है। कोई भी चीज दुनिया के अंदर ऐसी नहीं है जो किसी दूसरी चीज को अट्रैक्ट ना कर रही हो। वेरी सिंपल Force, हर दो ऑब्जेक्ट के बीच में लग-, लगता है, कितनी ही हल्की हो कितनी ही भारी हो। <clears throat> क्लियर है बात? बिल्कुल। हर दो चीजें जो यूनिवर्स के बीच में है उनके अंदर Force लग रहा है। एक रूम के अंदर दो लोग बैठे हैं, उन दोनों के बीच में Force लगेगा, ठीक, वो चाहे लिविंग ऑब्जेक्ट्स हों या नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स हों, हर दो ऑब्जेक्ट के बीच में Force लगता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जमीन भी हर चीज पर Force लगाती है, ठीक है ना, यानी कि जमीन, हम जमीन के ऊपर हैं तो जमीन हमारे ऊपर लगाएगी, हम जमीन के ऊपर लगाएंगे, हम जमीन को अट्रैक्ट करेंगे, जमीन हमें अट्रैक्ट करेगी। और खास बात यह है कि Force हमेशा बराबर होता है। जिस Force से जमीन हमें अट्रैक्ट करेगी उसी Force से हम जमीन को अट्रैक्ट करेंगे। जिस Force से पेन Laptop को अट्रैक्ट कर रहा है हमारे, उसी Force से Laptop पेन को अट्रैक्ट कर रहा होगा, ठीक है ना। जिस Force के साथ हमारा मोबाइल हमारे Laptop को अट्रैक्ट कर रहा है, उसी Force के साथ Laptop मोबाइल को अट्रैक्ट करेगा। जिस Force के साथ चेयर, ये चेयर भी सन के जरिए अट्रैक्ट हो रही है, ठीक है ना। और ये चेयर मून के जरिए भी अट्रैक्ट हो रही है, मून भी इसके ऊपर Force लगा रहा है, सन भी इसके ऊपर Force लगा रहा है, हमारे ऊपर हर, हर चीज दुनिया के अंदर एक चीज दूसरी चीज पर Force लगाती है पूरी यूनिवर्स के अंदर, चाहे वो एटमॉस्फेयर में हो, अर्थ पर हो, किसी दूसरे प्लैनेट पे चले जाएं, मून पर चले जाएं, कहीं भी आप चले जाइए, सन पे चले जाइए, किसी दूसरे स्टार पे चले जाइए, गैलेक्सी से बाहर निकल जाइए, मिल्की वे गैलेक्सी से किसी दूसरी गैलेक्सी में चले जाइए, every object in this universe attracts every other object. ये है ग्रेविटेशनल Force. अब इसके अंदर आता है, अगर जो दो ऑब्जेक्ट जिन दोनों के बीच में Force लग रहा है उसमें से एक ऑब्जेक्ट अगर अर्थ है तो उसको हम क्या कहेंगे? ग्रेविटी। तो ग्रेविटी कोई अलग चीज नहीं है, gravity just a gravitational Force. बस इसके अंदर एक खास बात यह है कि अगर दोनों ऑब्जेक्ट में से एक ऑब्जेक्ट अर्थ है, अर्थ जब किसी चीज को अपनी तरफ खींचती है, देखिए एक चीज और समझ लीजिए, अर्थ कैसी है हम जानते हैं, अर्थ जो है वो गोल है, ठीक है, इस तरह से ड्रॉ, ड्रॉ कर लीजिए। अर्थ कैसी है? अर्थ ऐसी है, एग्जैक्ट गोल नहीं है लेकिन तकरीबन जो है ऐसी है। ये अर्थ का शेप है। हम कहां रहते हैं अर्थ पर? हम यहां रहते हैं, ठीक है ना। मान लीजिए हिंदुस्तान अगर इस जगह है तो अमेरिका कहां होगा? नीचे। अर्थ जो है स्फेरिकल नहीं है, अर्थ का शेप है एलिप्टिकल, याद रखिएगा। अर्थ स्फेरिकल होता है बिल्कुल गोल। अर्थ क्या स्फेरिकल क्या, एलिप्टिकल क्या होता है? एलिप्टिकल का मतलब है ऊपर से और नीचे से थोड़ी सी चपटी, ठीक है ना। अर्थ जो है वो बिल्कुल स्फेरिकल नहीं है बल्कि एलिप्टिकल है अर्थ का। हम कह सकते हैं कि अर्थ स्फेरिकल है लेकिन earth is not exact sphere, earth is elliptical. तो अब यहां पर भी, यहां पर हम रहते हैं तो अमेरिका क्योंकि मैप के अंदर देखेंगे तो हिंदुस्तान के बिल्कुल अपोजिट है, तो अमेरिका में लोग यहां रह, रह, रहते होंगे। अगर हिंदुस्तान में कोई शख्स इस पोजीशन में खड़ा है तो अमेरिका में वो शख्स इस पोजीशन में होगा। तो इसका मतलब क्या है कि वो शख्स उल्टा होगा? नहीं, बल्कि हर जमीन हर चीज को अपने सेंटर की तरफ खींचती है। इसे कहते हैं हम ग्रेविटी, ठीक है ना। जमीन हर चीज को अपनी तरफ खींचती है, तो इसके लिए भी इधर Force लग रहा है, इसके लिए इधर Force, जो ऑब्जेक्ट यहां होगी उसका Force इधर लगेगा, जो ऑब्जेक्ट यहां होगी उसका Force इस तरफ लगेगा। तो हर चीज जमीन के सेंटर की तरफ जा रही है, ठीक। हम एक बॉल को ऊपर फेंके, क्या होगा? थोड़ी देर के बाद वो बॉल नीचे आ जाती है। क्यों? क्योंकि जमीन उसे अपनी तरफ अट्रैक्ट, जमीन का मास बहुत ज्यादा है, दो ऑब्जेक्ट के बीच में Force लग रहा है, जिन दो ऑब-, दोनों में से जिसका मास ज्यादा है वो उस हल्की वाली ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींच लेगी, जिसका मास ज्यादा है। तो अर्थ का मास क्योंकि बहुत ज्यादा है और अर्थ पर जितनी भी चीजें हैं उन सबका मास अर्थ से कम है, इसलिए अर्थ हर चीज को अपनी तरफ खींच लेती है, हम अर्थ को अपनी तरफ नहीं खींच पाते, ठीक है ना। तो ये होता क्या है, अब जब अर्थ अपनी तरफ को हम तक खींचती है तो उसे कहते हैं हम ग्रेविटी। अर्थ जो है वो ग्रेव-, ये ग्रेविटेशनल Force ही है, इसे हम ग्रेविटेशनल Force ऑफ अर्थ भी कह सकते हैं और ग्रेविटी भी कह सकते हैं। Gravity is, is the gravitational Force of earth, यानी कि अर्थ हर चीज को अपनी तरफ खींचती है, उसे हम कहते हैं ग्रेविटेशनल Force ऑफ अर्थ, या सिंपली हम उसको कह सकते हैं gravity, gravitational Force of earth और जस्ट सिंपल ग्रेविटी। क्लियर है ये बात? आई थिंक ग्रेविटेशनल Force आपको क्लियर हो गया होगा। अगर क्लियर है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए इसको, वरना इसको और एक्सप्लेन करना होगा। आई थिंक क्लियर है सबको। चलिए ओके, इसके बाद अब हम आते हैं नंबर फोर। नंबर फोर है मस्कुलर Force, जिसके बारे में भी पूछा गया था कि मस्कुलर Force क्या होता है। देखिए, वो Force जो हमारी मसल्स के जरिए लगता है उसको हम मस्कुलर Force कहते हैं। सादिया अशफाक, यस बेटा।
सर वो हम इसका आंसर बताने के लिए हैंड राइज किए थे।
अच्छा ठीक है बेटा, मस्कुलर Force का बताइए।
Sir, a force exerted by muscles is called muscular force.
Very simple, very good. तो क्या हो जाएगा? A force exerted by the muscles of any, बल्कि सिर्फ मसल्स ही कर लीजिए, काफी है इतना। A force exerted by the muscles is called muscular force. समृद्धि कुछ कह रही है बेटा?
Yes, sir. Sir, what is the difference between muscular and mechanical force?
अभी बेटा ये क्लियर होने, जब हमने कहा था कि जब अभी मैकेनिकल Force ही पढ़ाएंगे, अगर क्लियर नहीं होगा तब पूछिएगा, ठीक है। तो मस्कुलर Force क्या है? वो Force जो मसल्स के जर-, जरिए लगता है, वो मसल्स इंसानों की भी हो सकती हैं, जानवरों की भी हो सकती हैं, ठीक है ना। आपने किसी चीज को फेंका, थ्रो किया, रोका, अभी हमने आपको क्या किया था, इफेक्ट्स ऑफ Force बताए थे। आपने क्रिकेट खेल रहे हैं, बॉलर ने बॉल की, बॉलर ने अपना मस्कुलर Force का इस्तेमाल किया, बैट्समैन ने बॉल को हिट किया, बैट्समैन ने अपने मस्कुलर Force का इस्तेमाल किया, फील्डर ने उस बॉल को पकड़ लिया, फील्डर ने अपने मस्कुलर Force का इस्तेमाल किया, फील्डर ने बॉल वापस विकेट कीपर के पास फेंकी, विकेट कीपर ने फील्डर ने क्या किया, मस्कुलर Force का इस्तेमाल किया। हम जितने भी काम करते हैं अपने जरिए, वो सब मस्कुलर Force हैं। हम दर ने दरवाजा खोला, दरवाजा बंद किया, क्योंकि ये सारा फोर्सेस हमारे मसल्स के जरिए लग रहा है, तो इसको हम कहते हैं मस्कुलर Force. ये बात क्लियर है? अभी मैकेनिकल Force पर आएंगे तो वो भी क्लियर हो जाएगा। तो मस्कुलर Force जो मस्कुलर, जो कि हमारी मसल्स के जरिए लगता है, ठीक।
नेक्स्ट इसके बाद फिफ्थ है मस्कुलर Force के बाद, चलिए एक काम करिए मैकेनिकल Force ही पढ़ लीजिए वरना समृद्धि कंफ्यूज रहेंगी। यस, मैकेनिकल Force. देखिए सबसे पहली चीज तो यह है कि muscular Force is also a mechanical Force. Muscular Force भी मैकेनिकल Force है, ठीक है ना। ये बात के लिए कोई ये अलग-अलग Force नहीं है। Muscular Force is also a mechanical Force. Mechanical Force क्या होता है? जो किसी ऑब्जेक्ट के अंदर मशीनों के जरिए जितना भी Force लगता है, हमारे जरिए जितना भी Force लगता है, वो सब मैकेनिकल Force है। कोई भी मशीन जो Force लगाती है वो मैकेनिकल Force है, ठीक है ना। हम जो Force लगाते हैं वो भी मैकेनिकल Force है, उसको मैकेनिकल भी कह सकते हैं, मस्कुलर भी कह सकते हैं। ये कोई अलग-अलग चीजें नहीं है। मैकेनिकल और मस्कुलर दोनों, हर मैकेनिकल, हर मस्कुलर Force मैकेनिकल होता है, लेकिन हर मैकेनिकल Force मस्कुलर नहीं होता, ठीक है। आप जो Force लगाएँगे अपने हाथों के जरिए वो मस्कुलर भी है, मैकेनिकल भी है, लेकिन मशीन जो Force लगाएगी वो सिर्फ मैकेनिकल है, मस्कुलर नहीं है, ठीक है ना। Every muscular Force is also a mechanical Force, but every mechanical Force is not a muscular Force. अगर मैकेनिकल Force हमारे जरिए लग रहा है तो वो मस्कुलर Force कहलाएगा, लेकिन अगर मैकेनिकल Force किसी मशीन के जरिए लग रहा है तो वो मैकेनिकल Force नहीं कहलाएगा, ठीक। रोबोट किसी कार को चला रहा है, that's the mechanical Force, not muscular Force, ठीक है ना। कोई मशीन किसी चीज को खींच रही है, दैट्स द मैकेनिकल Force. अब देखिए मैकेनिकल Force जो है वो दो तरह का होता है मेनली। एक होता है, टाइप तो बहुत सारे हो सकते हैं, एक होता है काइनेटिक, सॉरी बल्कि इसको इस तरह से आप लिख लीजिए, a Force exerted by a machine is called mechanical Force. जो कोई मैकेनिकल वर्क करे, किसी चीज को उठाना ये एक मैकेनिकल वर्क है, किसी चीज को रखना ये एक मैकेनिकल वर्क है, किसी चीज को रोकना ये एक मैकेनिकल वर्क है, किसी चीज को धक्का देना ये एक मैकेनिकल वर्क है, ठीक है ना। तो इसमें जो Force लगेगा वो मैकेनिकल Force कहलाएगा। तो मस्कुलर Force भी एक मैकेनिकल Force ही है, ठीक है ना, बट मैकेनिकल Force हमेशा मस्कुलर नहीं हो सकता। ये बात आप लोग क्लियर करके रखिए। इसके बाद देखिए next six types of Force है आपका इलास्टिक Force. समृद्धि बेटा ये क्लियर हो गया आपका मस्कुलर मैकेनिक? कमेंट बॉक्स में बताइएगा चैट में।
Yes, elastic force. Elastic force जो इलास्टिसिटी के जरिए लगता है। A force exerted by an elastic object. Elastic object के जरिए जो Force लगेगा उसको हम कहते हैं इलास्टिक Force, ठीक है ना। इलास्टिक ऑब्जेक्ट, हर वो चीज जो खिंच सकती है वो जो है इलास्टिक है, ठीक। आपने क्या किया, गुलेल ली, गुलेल के अंदर आपने एक वो लगाया कंचा और उसको खींचा, ठीक है। अब आपने खींचने में क्या इस्तेमाल किया, मैकेनिकल Force, अपना मस्कुलर Force आपने इस्तेमाल किया। वो मस्कुलर Force इलास्टिक के अंदर, उस जो रबर थी इलास्टिक की, उसके अंदर स्टोर हो गया एज ए इलास्टिक Force. अब जब उसे छोड़ेंगे तो क्या होगा, वो इलास्टिक Force लगेगा। आपका मस्कुलर Force कन्वर्ट हो गया इलास्टिक Force के अंदर, तो क्या लगेगा, इलास्टिक Force. इलास्टिक ऑब्जेक्ट के जरिए जितने भी Force लगते हैं वो सब इलास्टिक Force कहलाते हैं। इसके बाद सेवेंथ है, अ, बॉयंट Force. तफसीर कुछ कहना चाह रहे हैं बेटा?
सर इलास्टिक Force दोबारा एक्सप्लेन कर दीजिएगा।
इलास्टिक Force बेटा हर वो Force जो किसी इलास्टिक ऑब्जेक्ट के जरिए लगता है उसको हम इलास्टिक Force कहते हैं, ठीक है ना। इलास्टिक जहां भी इस्तेमाल होती है, स्प्रिंग जो होती है वो भी इला-, इलास्टिक होती है, स्प्रिंग के जरिए Force लगेगा वो इलास्टिक Force होगा।
Yes
गुलेल के अंदर जो Force लगाते हैं वो इलास्टिक Force है। हर वो Force जो इलास्टिक के जरिए लगेगा उसको हम इलास्टिक Force कहते हैं,
yes sir.
ठीक है ना। इलास्टिक ऑब्जेक्ट होनी चाहिए बस। इसके बाद है Buoyant Force, B O U Y A N T, buoyant Force, B U O B U O Y A N T, buoyant Force.
Okay sir.
आपने देखा होगा एक बकेट है जिसके अंदर पानी भरे, आप नहाते हैं बकेट के अंदर पानी भरते हैं, आप मग उसके अंदर डालते हैं तो क्या होता है, मग ऊपर आ जाता है, ठीक है ना। निदा नूरी बेटा बताइए कुछ कहना चाह रही हैं?
Sir, buoyant force is also called the upward force.
Yes, very good. इसको हम अपवर्ड Force भी कहते हैं। होता क्या है कि आपने एक बकेट ली, उसके अंदर पानी था, आपने बकेट के अंदर जो है वो मग डाला, मग क्या हुआ, ऊपर आ जाता है खुद ही। या आपने पानी था, पानी के अंदर आपने कॉर्क डाली, कोई कपड़ा डाला, उसको आपने नीचे छोड़ दिया, थोड़ी देर बाद वो कहाँ जाएगा, ऊपर। आपने रबर की कोई चीज ली, बेटा अपनी वीडियो ऑफ कर लीजिए, आपने रबर ली, रबर आपने नीचे डाली, रबर की बॉल कहाँ जाती है, ऊपर। तो ये क्या होता है, बॉल खुद ब खुद ऊपर कैसे आ रही है, ठीक है ना। इसी तरह से बैलून खुद ब खुद हवा में ऊपर चला जाता है। ये सब क्या है, these are all example for buoyant force. Buoyant force is also called, इसको हम अपवर्ड Force की जगह इसको हम कह सकते हैं अप थ्रस्ट। थ्रस्ट एक्चुअली में Force को ही कहते हैं, अप थ्रस्ट, वो Force जो ऊपर की तरफ लगे वो होता है। तो a force exerted, a force exerted by a fluid, F L U I D, fluid on an object immersed in it in upward direction is called buoyant force. Yes, Aafia Salim कुछ कहना चाह रही हैं बेटा?
सर आपने बाय आ के बाद क्या लिखा है?
आफिया जी बोलिए बेटा आप।
बाय आ के बाद
किसके बाद? By a fluid, F L U, F L U I D, fluid.
आ Force.
Fluid कहते हैं हर वो चीज जो बह सकती है, पानी और लिक्विड और गैस दोनों को हम फ्लूइड कहते हैं। F L U I D, fluid. हर वो Force, a force exerted by a fluid on an object immersed in it in upward direction is called buoyant force. पानी के अंदर, पानी या कोई भी लिक्विड है या गैस है, उसके अंदर हमने किसी चीज को डाला और वो चीज ऊपर की तरफ आ गई, उसको कहते हैं हम buoyant force। ठीक है, इसके बाद ये buoyant force था आपका 7, नेक्स्ट 8 हो जाएगा फ्रिक्शनल Force।
Frictional force. बेटा अभी सुनते हैं, अभी समृद्धि पहले इसको करा दें। फ्रिक्शनल Force क्या होता है बेटा? <clears throat> तो देखिए, a force exerted between the surface of two objects is called frictional force. किन्हीं दो ऑब्जेक्ट की सरफेस के बीच में जो Force लगता है उसको हम कहते हैं frictional force. A force exerted between the surface of two object is called frictional force. आपने अपने दोनों हाथों को इस तरह से घिसिए, दोनों हाथों के बीच में Force लग रहा है, आप बहुत प्रेशर लगा घिसेंगे तो ये आसानी से नहीं घिसा जाएगा। एक संदूक रखा है बॉक्स के ऊपर, क्या हुआ, जमीन है ये सरफेस, यहाँ पर एक बहुत भारी बॉक्स रखा है, आपने इसके ऊपर Force लगाया, बॉक्स मूव नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बॉक्स और इस सरफेस के बीच में फ्रिक्शनल Force लग रहा है। ये फ्रिक्शनल Force हमेशा, इसमें एक बात और लिख लीजिएगा, it acts always in opposite direction. ये हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। अगर आप Force लगाएंगे इस तरफ से तो फ्रिक्शनल Force लगेगा इधर, आप अगर बॉक्स पे इधर से Force लगाएंगे तो फ्रिक्शनल Force लगेगा इधर। ये हमेशा अपोजिट लगता है, ठीक है ना। आपने क्या किया, एक बॉल को <coughs> सॉरी बेटा, एक बॉल को आपने मूव किया, आपने बॉल को रोल किया, बॉल ग्राउंड पर रोल करती हुई जा रही है, थोड़ी देर बाद बॉल रुक जाती है। क्यों? बॉल खुद ब खुद कैसे रुक गई? क्योंकि बॉल के और जमीन के बीच में फ्रिक्शनल Force लग रहा था। धीरे धीरे Force लगता रहा, बॉल की स्पीड कम होती रही, क्योंकि a force can change the speed of an object, उसकी स्पीड चेंज होती रही, थोड़ी देर देर के बाद वो जाके रुक गया। तो बॉल जो है, बॉल के ऊपर जो Force लग रहा था अपोजिट डायरेक्शन में, उसको कहते हैं फ्रिक्शनल Force, ठीक है। आप साइकिल चला रहे हैं, थोड़ी देर बाद आपने पैडल मारना बंद किए, थोड़ी देर के बाद क्या हुआ, साइकिल रुक गई, that the frictional force. आप साइकिल में ब्रेक लगाते हैं, साइकिल के जो ब्रेक होते हैं आपने देखा होगा, जो साइकिल का पहिया होता है, जिसे हम रिम कहते हैं, जिसके ऊपर टायर चढ़ा होता है, रिम जिसपे ताने लगी होती हैं वो, ठीक है ना, वो होती है रिम। रिम के ऊपर रबर की इस तरह की गिट्टी होती है, जो रिम जब आप ब्रेक लगाते हैं वो गिट्टी रिम के ऊपर चिपक जाती है, यानी कि रिम और उस गिट्टी के बीच में जो रबर की होती है ब्लैक कलर, उसके बीच में Force लग जाता है।
उसके वो आपस में चुप, चुपक जाते हैं, सरफेस कांटेक्ट में आती है, फ्रिक्शनल Force लगना शुरू हो जाता है, ठीक है ना। तो ब्रेक में जो है वो एक्चुअली फ्रिक्शनल Force है, वो गिट्टी जो होती है रबर की वो रिम के ऊपर चिपक जाती है, जैसे वो रिम्स के कांटेक्ट में आती है फौरन फ्रिक्शन Force लगना शुरू हो जाता है। फ्रिक्शनल Force हमेशा ये कॉन्टेक्ट Force है, ये बगैर कॉन्टेक्ट के नहीं लगेगा। हवा में कोई चीज नी-, नीचे से ऊपर आ रही है उसके ऊपर फ्रिक्शन Force नहीं, नहीं लगेगा, उसके ऊपर क्या लगता है, एयर एयर रेजिस्टेंस, हवा उसके ऊपर अपोजिट डायरेक्शन में Force लगाती है, ठीक है। तो फ्रिक्शनल Force पहली बात ये कॉन्टेक्ट Force है, दूसरी बात ये हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में वर्क करता है। आपने देखा होगा मशीन पार्ट्स के बीच में मशीन के अंदर ऑयल डाला जाता है, जिसे हम लुब्रिकेंट ऑयल कहते हैं, ठीक है। मशीन के अंदर क्या डाला जाता है, लुब्रिकेंट ऑयल, ठीक है। लुब्रिकेंट ऑयल का काम यह होता है कि वो दो सरफेस के बीच में चिकनापन पैदा कर दे। जितनी ज्यादा रफ सरफेस होंगी Force उतना ही ज्यादा लगेगा, वो सरफेस को चिकना कर देती है, चाहे फ्रिक्शन कम हो जाए। फ्रिक्शन कम होगा तो क्या होगा, बिल्कुल सही चलेगा। तो फ्रिक्शन एक्चुअल में डिपेंड करता है दो चीज, एक तो एरिया ऑफ कांटेक्ट पर, एरिया ऑफ कांटेक्ट, जितना ज्यादा एरिया ऑफ कांटेक्ट होगा, टायर साइकिल का जो होता है वो इस तरह का होता है, तो जमीन के टच में सिर्फ इतना हल्का सा हिस्सा आता है। अगर जब-, साइकिल का टायर ऐसा होता तो जमीन के टच में ये पूरा हिस्सा आता, तो यहाँ पर सरफेस ऑफ कांटेक्ट क्या होता, बढ़ जाती, फ्रिक्शन ज्यादा लगता, साइकिल चलाना मुश्किल हो जाता। इसीलिए साइकिल का जो टायर है वो नीचे से सर्कुलर होता है, ताकि जमीन के कांटेक्ट में कम से कम हिस्सा आए। क्या होता है, साइकिल में अगर हवा कम होती है तो टायर दब जाता है, ऐसा ऐसा हो जाता है, दब जाता है, ज्यादा हिस्सा, ज्यादा सरफेस जमीन के कांटेक्ट में आ जाती है, जिससे हमें ज्यादा Force लगाना पड़ता है, ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है साइकिल को चलाने की, क्योंकि Force ऑफ फ्रिक्शन बढ़ जाता है। तो Force ऑफ फ्रिक्शन कम करने के लिए क्या है, साइकिल के अंदर हवा पूरी भरी होनी चाहिए ताकि टायर उसका दबे ना। तो एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट पे डिपेंड करता है ये, एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट जितना ज्यादा होगा फ्रिक्शनल Force भी उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है बेटा। टाइम आपका हो चुका है ओवर, हमारी अभी आठ बजे से दूसरी क्लास है, ठीक। तो आज इसको यहीं कंक्लूड करते हैं। अगर किसी का कोई सवाल है तो बेटा जल्दी से पूछ लीजिए, इसको नोट कर लीजिएगा सब लोग। यस रुश्दा बतूल, रुश्दा बतूल बेटा आपकी आवाज नहीं आ रही है।
Sir, I can't understand by frictional Force.
अच्छा फ्रिक्शनल Force बेटा इसको आप देखिए टाइम नहीं है, कल इसको दोबारा हम एक्सप्लेन करेंगे जिन लोगों के समझ में नहीं आया है, ठीक है ना। फ्रिक्शनल Force के अलावा, क्योंकि हमारे ये हमने थोड़ा जल्दी इसको करा दिया, फ्रिक्शनल Force को अभी हम कल के लिए छोड़ देते हैं।
Yes, sir.
फ्रिक्शनल Force के अलावा अगर कोई सवाल है तो आप बताइए। समर्थ सिंह,
सर हमें बॉयंट Force दिखा दीजिए।
क्या बॉयंट Force अभी दि-, दिखाते हैं, बॉयंट Force देख लीजिए बेटा, ये है।
बॉयंट Force.
यस अब्दुल समद कुछ कह रहे हैं बेटा?
अब्दुल समद, बोलिए बेटा।
इस बुक का नेम बता दीजिए।
बेटा बुक जो आपकी चल रही है वही है, आप किसी बुक से पढ़ सकते हैं। एक्चुअल में ये एक बुक में आपको सारे टॉपिक नहीं मिलेंगे, ठीक है ना, क्योंकि एंट्रेंस ले, लेवल पर हम लोग आपको फिफ्थ क्लास से ऊपर का पढ़ाते हैं, ठीक है। तो आपको एक बुक में सारे टॉपिक नहीं मिलेंगे, आपको बुक की जरूरत नहीं है, इन्हीं नोट्स को कवर कर लीजिए, आपका सारा हो जाएगा। बाकी चीजें डीपीटी में क्लियर हो जाएंगी। जब डीपीटी होगी आपकी कल, उसको डिस्कस करेंगे, अभी रात को डीपीटी होगी उसको कल डिस्कस करेंगे, तो कुछ चीजें वहां क्लियर हो जाएंगी। यस फैजान आलम।
सर ये जो Force है ये तो AMU में आता नहीं है, तो ये सर के, कौन से इसमें आता है स्कूल में सर?
नहीं बेटा, AMU में आते हैं Force के क्वेश्चन।
सर AMU बूस्टर में तो नहीं देखा था कि Force कोई चैप्टर।
नहीं बेटा, अब देखिए सिलेबस के अंदर होना एक चीज अलग है, और हो सकता है कि पिछले कुछ सालों में पूछा ना गया हो, वो एक चीज अलग है। लेकिन आपका जो टॉपिक है Force आपके टॉपिक में है, तो आपको Force को डीप में पढ़ना है, डेप्थ में जाकर, ताकि मान लीजिए अगर कोई चीज आपसे पूछ ली जाए अगर एग्जाम में, तो ऐसा ना हो आपको कोई क्वेश्चन छूट जाए। आपको पूरा सिलेबस कवर करा दिया जाएगा इस, इसके अंदर। हम लोग थोड़ा डेप्थ में पढ़ाते हैं ताकि अगर कोई टफ क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाए तो वो छूटे ना, आप बाद में ना कहें कि मुझसे ये, हमने ये चीज नहीं पढ़ाई गई। यस अहमद सिद्दीकी
Excuse me, sir. Sir, I am not added in the Telegram group. Group. Can you add me in there?
बेटा आप वो व्हाट्सअप कर दीजिए, आ, इमेज क्लास के नंबर पर, वो आपको कर लेंगे।
Okay, sir.
तफसीर, तफसीर अली
सर वो मस्कुलर Force दोबारा दिखा दीजिएगा, असल में छूट गया, लिख नहीं पाए थे।
बेटा अब देखिए टाइम हो गया है, ठीक है ना, हम इसको एक बार दिखाकर क्लास खत्म करते हैं। आप जो डाउट्स हैं नोट कर लीजिएगा, कल फिर इन डाउट्स को एक बार हम क्लियर कर लेंगे, ड-, सारे डाउट्स पर कल बात करेंगे, ठीक। मस्कुलर Force ये लीजिए बेटा, a force exerted by the muscles is called the muscular force. चलिए बेटा गुड नाइट, फिर क-, नेक्स्ट क्लास में हम लोग, कल भी हमारी शायद क्लास है, आ, कल मिलते हैं। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज।
हाँ।